कृष्णावतार की एक लीला ऐसी है जिसमें बड़े-बड़े बुद्धिमानों को भी भ्रह्म पैदा होता है वो लीला है पूतना उध्धार पूतना का उध्धार क्यों हुआ यह प्रस्थ्न है यह कहा जाता है कि भगवान बड़े दयालू है इसलिए उन्होंने उध्धार कर दिया तो अगर भगवान ऐसे दयालू है कि दुर्भावना वाले का भी उध्धार कर देते हैं तो फिर सारे संसार का उध्धार कर देना चाहिए कम से कम आप लोग जितने यहां बैठे हैं उनमें ऐसा कोई भी नहीं है जो श्री कृष्ण को मारने का प्लान बनावे थोड़ा बहुत प्यार हम सब लोगों का है अरे एक परसेंट सही है तो दुश्मनी की भावना तो किसी की भी नहीं है और पूतना ने तो बाकाइदा प्लान बनाया जहर लिया इतना भायानक जहर कि उसके छू लेने से मर जाया आदमी उस जहर को अस्तन में लगाया और बड़ी चालाकी से सुन्दर इस्त्री बन कर गई यो सोदा वगेरा बैठी थी स्याम सुन्दर छे दिन के थे छे दिन के पालने में लेटे थे और ये सुन्दर इस्त्री बन कर गई सारी ब्रजबासी इस्त्रियां देखने लगी इसको इतनी सुन्दर इस्त्री ये हमारे मृत्यलोक की नहीं है ये तो कोई देवी है देवी ऐसी श्रद्दा हो गई सब की उसने उठा लिया स्रीकृष्ण को गोद में तो ऐसे भी छोटे बच्चे को कोई भी इस्त्री उठा कर प्यार करती है तो उसकी मा को खुशी होती है आप सब लोग एक्टिंग करते हैं दूसरे के बच्चों के साथ उसके गाल में ऐसे ऐसे कर दिया कर दिया उसकी मा को खुशी हो गई प्यारवार नहीं एक्टिंग और उसने तो बड़ी एक्टिंग के साथ आख्वा में खुब प्यार की एक्टिंग और हाथ गोद में ले लिया सब देख रहे हैं बैठिये और फिर अपने आचल के नीचे कर दिया श्यामसुंदर को और अपने अस्तन को श्यामसुंदर के मुह में जबरदस्ती डाल दिया अच्छू जाए होट में मर जाएगा लड़का ऐसा जहर कहर उसके बाद नाचक हुआ श्यामसुंदर ने पीने की एक्टिंग करके उसके प्राण को पी लिया ओब राच रूप धारण करके आकास में ले गई श्री कृष्ण को बारा मील लंबी बन गई बारा मील लंबी और श्यामसुंदर ने उसका अस्तन छोड़ा नहीं प्राण खींच लिया अस्तन पीने के बहाने जब वो गिरी जमीन पर हजारों पुट उचाई से तो बारा मील के पेड सब गिर गए और बड़ी भयानक आवाद हुई खैरों मर मरा गई उसको गो लोक दे दिया तो सम्हात्माओं ने मीटिंग की की गो लोक क्यों दे दिया जी अरे श्री कृष्ण ब्रह्म है हाँ अंतर्यामी है हाँ हाँ वो पूतना के हिरदय में भी बैठे हैं हाँ तो उसके आइडियाज नोट किये होंगे कि मार डालने की मन्शा से उसने अस्तन मुह में डाला तो उसको तो घोर नरक देना चाहिए था गो लोक कैसे दे दिया अहो वकीयं स्तन काल कूटं काल कूट विश्व जिगान सया मर डालने की मन्शा भी थी पाया यादप्यसाद्वी और लेभे गतिम परम गती को प्राप्त हुई बेज से लेके रामायन तक कहते हैं सब कि पूर्ण शरनागती हो तब गो लोक मिलेगा यदा हेवैश एतस्मिन अंतरं तु दरम अंतरं कुरुते अठतस्क भयं भवती यदा हेवै तस्मिन अंतरं कुरुते अगर भगवान की शरनागती में पॉइंट वन परसेंट की भी कमी है वो न भगवत प्राप्ति होगी न माया निव्रित्ती होगी न भगवान का धाम मिलेगा पॉइंट वन परसेंट भी गरबर न होनी चाहिए कम्प्लीट सेरेंडर का मतलब पूरुन शरनागती सेंट परसेंट और यहां शरनागती का सवाल ही नहीं यहां तो उल्टा है वो मार डालने की मन्शा है उसकी तो यह शास्त्रवेद के सिद्धांत के विपरीद पूतना को गती भगवान ने क्यों दी कैसे दी और अगर दी तो फिर सब को देना पड़ेगा यह ला है तो वास्तों में पूतना पूर्ब जन्म की महापुरुष थी यह प्राइबेट बात जब राजा बली के यहां बामन भगवान का आवतार हुआ था तो उस समय राजा बली की लड़की थी रत्ममाला उसका नाम था वो भगवान को देखकर मोहित हो गई और उसमें मा का भाव आ गया कि अगर मैं कभी इनको गोद में लेके अस्तन पिलाऊं तो कितना सुख मिलेगा आईसी कामना करके उसने बामन भगवान से मनही मन बर मांगा यह बली बिरोचन का लड़का था बिरोचन प्रहलाद का लड़का था प्रहलाद हिरन कशपू का लड़का था देखोँ सब उल्टा-पल्टा हो रहा है घोर राक्षस हिरन कशपू के बड़ा भारी महापुरुष प्रहलाद पैदा हुआ पैदा होने के पहले ही महापुरुष थे हो मा के पेट में ही और फिर उनके लड़के बिरोचन के लड़के बली फिर राक्षत अव उनकी लड़की फिर देखो महापुरुष रत्ममाला भगवान को देखकर मोहित कौन होगा महापुरुष और बाकी लोग नहीं हो सकते आप लोगों ने भगवान को हजार लाख करोड बार नहीं अनंत बार देखा है राम को कृष्ण को आप लोगों ने देखा है लेकिन वो सुन्दर नहीं लगे क्यों आपका हिर्दय गंदा था पाप युक्त था तुझा की रही भावना जैसी प्रभु मूरती देखी तिन तैसी अपनी अपनी भावना के अनुसार भगवान को लोग देखते हैं अवतार काल में केवल महापुरुष देखता है ये भगवान है और कोई नहीं देखता आक से सब देखते हैं लेकिन भगवान नहीं दिखाई पड़ेंगे उनको बिदूशन प्रभु बिरात्र मैं दिशा बहु मुख कर पदलो चन शीशा देखिए संसार में आप किसी को भी देखेंगे तो ती नहीं बात हो सकती है या तो वो अच्छा लगए और या तो वो बहुत खराब लगए और या तो वो कॉमन लगए बस और कुछ नहीं हो सकता तीन में एक बात होगी अगर सुन्दर है तो आप देखेंगे तो बार बार देखने को मन करेगा सुन्दर लड़का है सुन्दर लड़की है अगर कुरूप है तो एक बार देखा फिर दोबारा देखने को मन नहीं करेगा और अगर आपकी तरह है और दीग है कोई खास बात में लेकिन राम के कृष्ण के देखने में क्या बात है कि बाहु मुख कर पदलो चन शीशा एक कहता है राक्षस इसके चार मुह है दूसरा कहता है गिन्ती भी आती है आठ है तुम दोनों अंधे हो 15 मुह है इसके मैं गिन्रा हूँ तो क्यों जी एक आदमी के अनेक मुख कैसे दिखाई पड़ेंगे हजारों मुख दिखाई पड़ रहे हैं किसी किसी को और किसी किसी को खाने दोर रहे हैं वो सारे मुह उटकापने लगा देखके और उनी को भक्त देख रहे हैं और विभोर हो रहे हैं तो यह भगवान का शरीर चिदानंद मैं है अलौकिक है उसमें यह चमतकार है कि आपकी जो जोग्यता है भीतर से वह इसे ही दिखाई पड़ेंगे इसलिए अनन्तवार भगवान को आप साक्षाद देखा करें और बड़े बड़े कृपालू के बाप बोले भगवान है आप कहेंगे दिमाग कराब है कृपालू का ऐसे कहीं भगवान होते हैं इनको तो हमने देखा था हमारा जो बेटा है सगा बेटा उतने सुन्दर भी नहीं लगे क्योंकि हमारा मन गंदा है पाप जुक्त है तो भगवान को देखकर मोहित होगा महापुरुष्ट और कोई नहीं तो रत्नमाला मोहित हो गई बामन भगवान को देखकर किसी से सिद्ध हो गया ओ महापुरुष्टी पूर्व जन्म की और मन ही मन बामन ने बरदान दिया अगले जन्म में मैं स्रिकृष्ण बन कराऊंगा और तुम पूतना बन कराना तो मैं तुम्हारा अस्तन प्यूंगा तुम राक्षस की बेटी हो वहाँ भी राक्षस बनोगी लेकिन तुमको मा का सुख मैं दूंगा और मा की गती भी दूंगा वो रक्तमाला पूर्ब जन्म की महापुरुष्टी इसलिए इस जन्म में राक्षस होने पर भी उसकी परस्नेलिटी भीतर से महापुरुष्टी थी इसलिए उसको मार करके भगवान ने गो लोग भेज दिया जैसे शुशुपाल को मार कर गो लोग भेज दिया रामन को मार कर गो लोग भेज दिया ये सब महापुरुष लोग हैं पूर्वजन्म के इसलिए ये कभी न सोचना कि बिना भक्ति के किसी का उद्धार कर दिया भगवान ने इंपॉसिबिल उनके हां अंधेर नहीं होती एक कानून है सब के लिए ब्रह्मा शंकर भी हो तो कोई रियायत नहीं करते भगवान सब के लिए एक कानून है पूर्ण शर्णागती के बाद ही कृपा होगी अंधे विए